हलो फ्रेंस आप सबी लोगों का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल रामगा टैक में दोस्तों आज के इस वीडियो मैं आपको एक जॉब का अपडेट बताने वाला हूँ जो हिंदुस्तान कौपर लिमेटेट के तरफ से निकाला गया है जिसमें दसवी पास और आईटिया अगर आपकी है तो यहां पर आवेदन को कर सकते तो क्या खबर निकाला गया है कहां से आवेदन करना पड़ेगा किस तरह से आवेदन करना है फीस वगेरा क्या होगा पूरी जनकारी आपको इस वीडियो को बताएंगे मैं आपको बता दू कि अगर आप इसी तरह का करते हैं अब यहां पर देख सकते हैं इसका एडवेटाइजमेंट जो है आपके सामने खुल चुका हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड रिक्वार्मेंट 2019 मतलब 2019 को इसे निकाला गया था लेकिन आप जो है इसको 2020 तक कर सकते हैं इसका अंतिम तारिक जो है 20 जनवरी 2020 तक ब बताते हैं देखिए यहां पर हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड के तरफ से यह वेकेंसी निकाले गया जिसमें टोटल पोस्ट 100 पोस्ट उपर भरती का अपडेट निकल कर आ चुका है जिसमें टोटल वेकेंसी जो है 100 वेकेंसी निकाली गया है 27 दिसंबर 2019 से इसे शुरू किया गया था और 20 जनवरी 2020 तक इसका आवेधन कर सकते है जिहां 20 जनवरी दोहजर बीस तक आप इसका आवेधन को कर सकते है इसमें ऐज लिमिट जो होगा वो 18 साल से लेकर पच्चीज साल तक होगा और आपका age का जो calculation किया जागा वो 1-1-2-20 के अनुसार किया जागा मतलब 1-1-2-20 में कम से कम 18 साल और अधिक से अधिक 25 साल होना चाहिए अगर आपका ज्यादा हो जाता है तो आप आवेदन को नहीं कर सकते है उसके बाद देखिए आपका job location क्या है रहागा यहाँ पर job location बता दिया गया है महवंदर वर्क्स HCL ICC तो यहाँ पर आपको job करना पड़ेगा और आपको बता दे qualification यहाँ पर हाई स्कूल दसवी पास कम से कम आपका qualification होना चाहिए जिसमें ITI आपका 60% marks के साथ होना चाहिए तब ही आप आवेदन को कर सकते हैं अगर आप जो है HTSC में आते हैं अगर आप अदिवासी हरीजन में आते हैं या PWD में आते हैं तो 50% अगर आपका marks होगा ITI में तो आप आवेदन को कर सकते हैं अब आपको मैं बताता हूँ कि यह क्या जॉब है इसमें किस तरह से आवेदन करना है देखिए आपको सबसे पहले आप ITI किये हैं जिसमें आपका देख सकते हैं यहां पर फिटर, एलेक्रिशियर, वेल्डर, मेकेनिश है, टरनर है उसके लब यहां पर देख सकते हैं कारपेंटर, पलंबर है तो इस तरह से देख सकते हैं सीट बना दिया गया है आप देख सकते हैं केटेगरिय वाइज सीट यहां पर दिया गया है तो इस तरह से अगर आप यह सभी ट्रेड किये हैं तभी आप आवेदन को कीजिएगा, अगर आपका ये ट्रेट नहीं है, तो आप आवेदन को नहीं कर सकते हैं, उसके बाद ये डस्टमेंट के लिए सीविल है, मेकैनिक है, तो ये सभी टोटल मिलाकर जो है, 100, 100 पोस्ट उपर ये वेकैंसी निकाले गई है, अब आपको बता तो इसका अलग सिश्टम है, आपको रिटेंट टेस्ट देना पड़ेगा, अब देखिए, यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि how to apply, apply कैसे करना है, वो आपको बता देता हूँ, देखिए ये form जो है, offline form है, जी हाँ, offline form है, आपको जो है, इसको पोस्ट के माधियम से आपको इस form को भेजना पड़ेगा, अब चलिए आपको फॉर्म दिखा देते हैं, कैसे भरना है, पूरी जनकारी बताते हैं, आप देख सकते हैं, आपके सामने जो है, इसका advertisement, विज्यापन खुल चुका है, विज्यापन तो मैं आपको बता दिया हूँ, अगर आप अधि जनकारी लेना चाते हैं, तो description में link मिल जाएगा, उस पे click करके आप इसका विज्यापन डाउनलोड कर सकते हैं, तो देखिए ये विज्यापन हो गया, ये application का format हो गया, ये application का format है, तो आपको इस format को डाउनलोड करना है, और देखिए ये address है, इस address पे आपको जो है send करना है, जिया, आपको send कर लेना है, उसके बाद देखिए ये form है, आपको ये form को print करके, आपको one by one सारा कुछ आपको भरना पड़ेगा, concert rate है, employee exchange number डालना है, registration number डालना है, नाम, father name, date of birth है, आपका mother name, correspondence, address, permanent address, mobile number, सारा कुछ आपको यहाँ पर डालने के लिए बोल रहा है, और और वहाँ आपको इसी फॉर्म के format है, आपको इसको भर लेना है अच्छे से, और आपको post के माध्यां से भेजना पड़ेगा, पोस्ट के माध्यां से आपको भेजना पड़ेगा, इसमें आपको हम fees बता दे, कि आपको यहाँ पर fees कुछ भी नहीं देना है, आपको कोई भ इस वगेर नहीं देना है बस आपको form को download कीजिए इसमें आप सारा document का print लगाई है metric plus ITI और आप इस form को भर के post कर दीजिए जिहां उसके बाद आपका selection होगा आपको admit card भेजा जाएगा और आपका exam ती ती उसमें लिखा हुआ रहेगा जब भी exam ती ती रहेगा आपको उस date में जाकर exam लिखना पड़ेगा और आपका selection होगा तो आपको यहां पर course कराया जाएगा और साथ इमसाद आपको पैसा भी दिया जाएगा तो इस तरह से यहां पर हिंदुस्तान कोपर लिमिटेड के तरफ से यह update निकाला गया है तो आप में से कितने लोग आवेदन को करना चाहते है नीचे comment करके बताएगे और ITI केतने लोग पास है वो भी नीचे comment कीजेगा ताके मुझे पता चल सके और मैं आप के लिए ITI के और भी जॉब और दसवी पास बारवी गरेजेशन सभी के लिए यहां पर अपडेट ला सकूंत तो बस आज के लिए जाओंगा वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेर कीजेगा इसी तरह का खबर अपडेट नीच पाने के लिए चैनल को सस्क्राइब कर लिए तो फिलाल के लिए जाओंगा तब तक लिए ध्यान रखेगा अपना नमस्कार